राहीन ने पना बाथ टाइम बहुत पसंद करता है और अब तक तो आप जान ही गए होंगे की उसे नहाना कितना पसंद है कि उसे जबरदस्थी उठा कर बाथ रूम से बाहर लाना पढ़ता है य। क्योंकि राहिने का बाथ टाइम वाव टाइम होता है उसके लिए बाथ टाइम को और फन बनाने के लिए अगर कुछ इंट्रेस्टिंग चीज़े आड़ की जाए तो बच्चे भी बहुत खुश हो जाते हैं जैसे कि ये Wow Skin Science का Kids Plush & Plump Mango Body Lotion ये body lotion बच्चों की skin को deep nourishment देता है और इसमें SPF protection जो skin को UV rays की damage से बचाता है इसकी smell बहुत amazing है एकदम mango mango वाली ये lotion dry and damage skin को soothe and moisturize करता है इसमें mango seed oil, vitamin E, A and C जो skin को healthy रखते हैं ये skin में जल्दी absorb हो जाता है और इसमें है chia butter, cocoa butter and aloe vera extract जो लंबे समय तक skin को moisturize रखते हैं इसमें harmful chemicals जैसे की silicone, mineral oil, parabens and color नहीं है इस body lotion के link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगी आप भी ज़रूर ट्राए करें क्योंकि bath time is the best with wow, be wow naturally कि राहिझन नह्या जाएग जाएड़ लगया कि मुझाु सिमस्या व्याया है जो मैुझाराई मैं ये देडेई है जदाते हम इस्ति इस इस ऀया है जो मैं ब्ड़े श 화ह में थेड़ेशन में हमने रहिएशन कि बार देड़ेवा है आपको तो पता ही है reason क्यों पर आज हम जाने वाले हैं एक जगह पे तो वो बहुत beautiful place है recent में मेरे मम्मी और भाहिया सब लोग जाकर आयते वहाँ पे और वहाँ पर हमने देखा कि रश भी नहीं था अर आज हम देखाँ है तो आज हम जाएं में आज हम आज है कि अगी आज है अज तायारी है अभी को चाट और चट्पती चीजे अवहाँ पसंद है आज मैं अभी के लिए स्पेशल बनाने वाली हूँ हूँ डेली स्टाइल अलुचाट और काले चैने की चाट तो यह दो हमारा लूंच इसी में होने वाला है क्वांटिटी जाता है और क्या है? नहीं मुह से पानी किर ला था आव जांच रिए तो नहीं है तो अवि राहीन नहां के अग्डम लोशन लगा के दादी की सब गया है तो यहां पर निचे नए हमारे लेकर जाते हैं पर फिलाल वो आई के साथ गया है और हाँ आज हम लोग जो बर्दे केक कटिंग करने वाले हैं अभी की तो सिंपल सा मैंने केक बनाया है मतलब एक बर मैंने पहले भी उस मेरी फेवरेट बेकिंग डिश में केक बनाया था बस मैंने माइक्रोवेव नहीं किया इस पर मैंने बेक किया है पर बेकिंग डिश में किया है तो उसे निकाले बगेर ही मैं उसी पर गनाश लगा के डेकोरेट करूंगी अभी ने बोला कि आज खरीद लेते हैं केक मंगा लेते हैं पर वो क्या होता है ना कि जब तक एकदम अलार्मिंग और एमर्जंसी ना हो सब तक मैं प्रेफर नहीं करती बाहर से खरीदना क्यूंकि बाहर वाले केक में बहुत ज्यादा प्रिजर्विटेव और इस तरह की चीज़े होती है इस वजे से बहुत ज्यादा दिन टिका रहे तो फिर सिंपल सा केक होगा हम रात को केक्टिंग करेंगे जब भूम के हम लोग एक्चली हमारे गर में ऐसे होता है कि हमें ऐसा जरूरी नहीं है कि भई ही रोटी सब्जी सब होना ही चाहिए अगर कुछ ऐसी चीज़े बनी अगर पानी पूरी बनती है तो हम पानी पूरी में ही लंच यह डिनर कर लेते मतलब वही हम जादा है यह तो ब्रेक्प वही बनी तो वही जादा क्या ओगि अगर उसी में लंच यह डिनर कर लो तो इच्छ भी होता है कियो एच्छ बड़ा की अगर हो गाए हम तो पूरी नहीं साल के होगए है यह ज़िए में तो मैं ववा 73 साल के हो है चलो फुड़ी तो है तो एंज जाओ बनाँगी जब तो थो आप दालोंगी ना, तो हम लो video shots लेंगे, अब राहिन नीचे क्या कर रहा? अगर वो हमारे balcony से जो दिखता है यह हमारे terrace से दिखता है जो नीचे, अमनेटी का छोटी बच्चो वाला section हो एक्साट्ली हमारे terrace के एकदम नीचे आता है आई राहीने को जुला रही है और साथ में आई-फोन पे बात कर रही है वमें नजार आ रहा है उपर से आपर से ही इस बोल में फ्राइड आलू डालके, सब चीजे डालके मिक्स करूंगी तो ये मिक्सिंग बोल ये आलू है फ्राइ होने के लिए तयार, ये लाल मिर्च है, चात मसाला, धनिया, नीम्भू, प्याज, टमाटर, इमली खजूर की चटनी ये है रुकोभाई धनिये पुदीने की चटनी, हरी चटनी, और विटामिन-X ये वाला विटामिन-X घर के खाने में नहीं मिलेगा तुमें, आज आज आँ आँ कर लोगी तो नीचेनी कि आले चने की भी चाट आज जाट चाट के खाएंगे बड़े वह बहुत पसंद ना उन्युटा जो बोलते हैं कि ऐसे होता है ने इसने तो इसको थोड़ी चाट चतकारे वाली चाट जो उंगलिया चाट जाट जाए चम्मद चाट जाए प्लिक जाट जाए ऐसे भी हो सकता है किसी को अगर सटीक उत्तर बता है तो बताईए वेयन जाए किया जाता है उसलिए उसी सबसे खाने को खाट बोलना चाहिता है क्यों कि एक सी खाने के वाद में शोजाने का मन करता है और यह रेडी है और रेली कुर कुरे सुनेरे आलू आई और राहिन ने बैठे हुए हैं लिविंग रूम में और आप देख सकते हैं कि राहिन ने की एकदम 100% नौटंग की चल रही है फिर भी एक जगह पर बैठ के चल रही है बना भागता रहता है यहाँ वहाँ इसमें क्या क्या डाला इसमें बस नमक और हल्ली डाली है चाटोरी बिजीत के रिये चाट अब पलेट भी प्लेट भी प्लेट भी प्लेट भी प्लेट भी लिए प्लेट रहे है यह जारे सिक्रेट मसाले कुछ सिक्रेट नहीं है यहाँ मसाले का नाम को बतार हूँ नमक मसाला मिर्ची मसाला नमक और मिर्च डालने के बाद नेक्स मैं डाल रही हूँ चाट मसाला और फिर अच्छे से टॉस कर रही हूँ ताकि जो आलू है वो सब चीजों से अच्छे से कोट हो जाएं और जो गिली चीज़ है वो एकदम टाइम पे मतलब जस्ट परोसने के पहले ताकि जो आलू का क्रंच है हलका सा वो बरकरार रहे तो इमली की चटनी और फिर जाएगी हरी चटनी और ये दूसरी चट चटाती कैमरे के साथ मुझसे पानी गिराते हैं अभी जीत रहते पानी को रोखने में थोड़े से असफल होते हुए पर फेर्गी क्या हरा, लाची做, अउष्आ है वेडर मुभा हुए बाल्रेदाध रही सक्रेड़ साफाना पीलिवाद्ट अध्हे जगा टीब यूर्ल तो जापते लिए गयाज, टमाटर, अगोडा सा धनिया, अज़ेस क्लास में चातनी करा दाल हूँ अभी की जो सिस्टर यहां पर पूने में रहती है उनकी फैमिली आई हुई है फिलहाल अभीजीत को विश करने के लिए और हमसे मिलने के लिए और राहिन ने अपनी दोनों दीदियों के साथ खेल रहा है और इसके डाड़ी लेकर जा रहे है चना चाट हम लोग अभी जा रहे हैं बाहर और हम जा रहे हैं एक मंदिर तो रीसेंट में मेरे पैरेंस कहे थे एक मंदर जो कि है स्वामी नारायन टेंपल तो हम भी वहीं जा रहे हैं क्योंकि हमने देखा कि अच्छा लग रहा है मंदर पड़ा है खुला है और वहां पे भीड नहीं द एक दम छोटे मोटे डिस्टेंस पर फिर भी मैं राहिन ने को अपनी गोद में बढ़ा लेती हूँ लेकिन कहीं हम थोड़ा सा भी दूर जाते हैं तो राहिन ने को उसकी कार सीट में रख देते हैं यह देखिए सो गया और हम पहुंच गए हैं मंदिर तो हम लोग पहुंच गए हैं मंदिर राहिन ने सो गया था और फिलहाल थोड़ा सा उड़ गया पार्शली और यह देखिए मंदिर कितना अच्छा सामने लग रहा है मंदिर बहुत ही सुंदर है जैसा आप देख सकते हैं और जो फिलहाल आप देख रहे हैं यह मंदर के राइट और लेफ दोनों जगा है लेकिन राइट वाला फिलहाल बन किया गया है काफी खुला और spacious मंदर है तो जो आप अंदर देख रहे हैं न मंदर वहाँ एकदम उची उची सीडिया है और उसके अंदर फोटोस खीचना मना है और मंदर के अंदर भी बड़ा कैमरा ले जाना मना है तो ये सारे mobile के shots है जो आप देख रहे हैं तो राहिन ने भी खेल रहा है यहाँ वहाँ भाग रहा है और हमने ले लिये हैं दर्शन अंदर फोटोस नहीं खीच सकते थे तो हम दर्शन लेकर आ गए और यहाँ पर ही देखिए 40 रुपीज में एक चक्कर वाली राइट थी तो हमने सोचा चलो राहिने को कराई जाए हमारे घर में तो ऐसी रिमोट वाली कार नहीं है नाई स्पेस है हम लोग अब वापस जा रहे हैं मंदर से जस्ट कार में बैठे और अभी टाइम कुछ हो रहा है तो टाइम जो भी हुआ है साड़े पांच हुए हैं तो हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं घर जाएंगे एक दम सिंपल सा केक है वो कट करेंगे जो जो आज करते हैं तो वापस आने के बाद रहे में कोई घर खोलềnा होता है चाबी के घुच्छ में से चाबी बास उसे दे दो अब तो वो भी खुड ढूंड लेता है और खुड थो खुड दूंड में नज़े पांगर खूल देता है अजकल सोने के निचे बात नहीं करते हैं तो चांदी का वर्ग तो भूली गई है यह वो लगाया था ना बेरीसें में लड़ू पर दीवाली में अपीतल के तो नहीं है मैंने बहुत ही बेसिक और सिंपल केक बनाया है लेकिन केक का जो फ्लेवर है और जो टॉपिंग है यह राहिने की फेवरिट है वैसे हम सब को चॉकलेट और चॉकलेट गनाज केक पसंद है बस आई ज्यादा मेठा नहीं खा सकती उन्हें कम या फिर नहीं ही खाना होता है क्य जब भी केक कटिंग होती है राहिने में बिल्कुल पेशन्स नहीं होती है मतलब उसे ऐसा हो रहा है कि केक कट करो कट करो जल्दी कट करो तो हमने सोचा था कि थोड़ी दिर के बाद करेंगे पर हम पहले ही कर रहे है और देखिए पहले जो आरती है ये भी इस तरह की बच्छे कि अपरे नहां अब बच्छे कि अखराइब आपयों को लगाना सकते हुए पर यहाँ में गणी तो, कि रिखाद है प्रिखने एंट व्हुर्ण गष्ट अभी रखनी में नहीं मैं वह वहाँ करें रखने पढ़ का केड़ी मैं एंड़ा था को बढ़ाते है हुआ हुआ है